नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राम वर्मा। तो मेरे पिछले एक वीडियो में जिसमें मैंने ये बताया था कि पंडित रविशंकर शुक्ल में एडमिशन कैसे होगा, उसके सवालों के जवाब जो है उन कुलपति जी ने दिया था। तो उसमें एक जो है किसी ने कमेंट करके पूछा था कि सर आप रविशंकर का जो एडमिशन फॉर्म है वो भर के दिखाइए। तो आज मैं आपको इस वीडियो में RAVISHANKar UNIVERSITY का जो एडमिशन फॉर्म अभी चल रहा है वो कैसे भरा जाता है, लॉगिन कैसे किया जाता है, ये सब बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में एंड तक बनी रहिए और पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबाना ना भूलिए। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि एडमिशन फॉर्म कैसे भरा जाता है।
तो सबसे पहले आपको अपना यूज़र आईडी बना लेना है। तो यहाँ पर देखिए कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको पंडित रविशंकर के वेबसाइट पर जाना पड़ेगा, जो कि है W W W dot PRSU uni dot in. वहाँ पर जाएंगे तो देखिए इस प्रकार से पेज खुलेगा। उसके बाद आपको वहाँ पर जो स्टूडेंट वाला पेज दिख रहा है सर्कल, वहाँ पर क्लिक करना है। देखिए अभी आगे तो यहाँ स्टूडेंट कॉर्नर जो दिख रहा है वहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप उसको क्लिक करेंगे तो वहाँ पर एक और विंडो खुलेगा स्टूडेंट का। तो इसके खुलने के बाद देखिए यहाँ पर लेफ्ट साइड में एक हरा और एक नीला बटन दिख रहा है। तो नीला वाला अगर पहले से, नीला वाला जो है नया आईडी बनाने के लिए है और जो हरा वाला है वो पहले से अगर आईडी बन चुका है तो वो लॉगिन करने का है। तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए नीला वाला क्रिएट है अकाउंट, आपका अभी नया नया बनाना है तो वहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आएगा। आपको यहाँ पे फिलअप कर लेना है अपना फुल नाम, फिर मोबाइल नंबर, पासवर्ड, ये सब आपको भर लेना है। वो बनने के बाद आपका इस प्रकार से यूज़र नेम और पासवर्ड आ जाएगा, जिसे आपको हमेशा याद रखना है। उसके बाद लॉगिन पेज पर वापस जाएंगे तो वहाँ पर आपका अभी जो यूज़र नेम पासवर्ड आया था उसको भर के आप लॉगिन कर सकते हैं। ठीक है, यूज़र नेम और पासवर्ड आप हमेशा याद रखेंगे। उसके बाद लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद ऑनलाइन एडमिशन के लिए प्रोसेस देखते हैं। तो आपको सबसे पहले PRSU UNIVERSITY के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। ठीक है, उसके बाद देखिए पर, PRSU uni dot in पर जाएंगे। उसके बाद जो आपने अभी लॉगिन किया था उस आईडी पासवर्ड से लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद एप्लीकेशन फॉर एडमिशन 2021 बटन पर क्लिक करेंगे, फिर सब इंस्ट्रक्शन पढ़ेंगे वहाँ पे। फिर देखिए स्टेप बाय स्टेप पूरे यहाँ पे आपको एडमिशन पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको फॉर्म भरना है, एडमिशन डिटेल पूरा अपने बारे में। उसके बाद आपका जो करिकुलर जो एक्टिविटी है वो सब भरेंगे, सर्टिफिकेट भरेंगे, एड्रेस, फ़ोन नंबर, ये सब आपको भरना है। उसके बाद आपका जो दसवीं बारहवीं के मार्कशीट, रोल नंबर, वो सब आपको भरना है।
नंबर्स कितने आए थे। और उसके बाद फिर कौन से फैकल्टी में आप एडमिशन लेना चाहते हैं वो सिलेक्ट करना है, कॉलेज सिलेक्ट करना है। सब सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए दिखा रहा है एप्लीकेशन, ठीक है, आपने जो भरा है उसका प्रीव्यू है ये, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इस पूरा होने के बाद इस तरह से आपको दिखाएगा।